नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि बहुत अच्छे हैं और आपकी तैयारी सुचारू रूप से चल रही होगी। एक खबर बहुत बड़ी निकल कर आ रही है। खबर क्या है? तो कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न मिलने की घोषणा की गई है और ये जो सिफारिश हुई और फिर सिफारिश होने के बाद जो घोषणा कर दी गई, तो एक बहुत महत्वपूर्ण चर्चा है। चर्चा का विषय भी रहेगा क्योंकि इनके बारे में पूछा जा सकता है आपसे, परीक्षा की दृष्टि से बड़ा महत्वपूर्ण है। और भारत रत्न किसे मिलता है, क्यों मिलता है, सब कुछ विस्तार से जानेंगे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या खबर है, सबसे पहले इस पर बात कर लेते हैं। कर्पूरी ठाकुर जी को बुधवार को होने वाली जो उनकी सौवीं जन्म जयंती है, उस अवसर पर उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। यानी इस सम्मान को इन्हें दिया जाएगा, भारत रत्न दिया जाएगा। चलिए, ये तो खबर रही। खबर क्या है, सबसे पहले जानते हैं कि कौन थे आपके जो कर्पूरी ठाकुर। तो कर्पूरी ठाकुर आप जानते हैं, ये एक बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री, बहुचर्चित पूर्व मुख्यमंत्री आप इन्हें कह सकते हैं। इनका जन्म समस्तीपुर जिले में पितौजिया गांव जो पड़ता है वहां पर होता है। और कर्पूरी ठाकुर जी ने लगभग उन्नीस सौ बावन में ताजपुर विधानसभा से चुनाव लड़ा था। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तर और उन्नीस सौ सतहत्तर में बिहार के दो बार मुख्यमंत्री भी ये रह चुके हैं। कर्पूरी ठाकुर जी की राजनीतिक ओहदे का आप अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि इनके शागिर्द लालू प्रसाद यादव जी और नीतीश कुमार जी जो आज मौजूदा मुख्यमंत्री हैं, वे भी इनके राजनीतिक शागिर्द आप इनको कह सकते हैं, वे रहे हैं। तो इस हिसाब से आप इनके कद का अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन क्या इन्हें इस कारण से ये अवार्ड दिया जा रहा है कि एक बहुत बड़े राजनीतिज्ञ थे? नहीं साथियों, इसके लिए इनकी जीवनी में उतरना पड़ेगा। और इनकी जीवनी की बात करूं तो एक सरल स्वभाव के व्यक्ति, एक कुशल राजनेता के साथ साथ एक बहुत बड़े सामाजिक आंदोलन के प्रणेता भी रहे हैं। अगर मैं बात करूं थोड़ा सा जननायक आपके कर्पूरी ठाकुर जी की, तो आखिर इन्हें जननायक क्यों कहा जाता है? एक प्रश्न आपके जहन में उभरता है कि आखिर कर्पूरी ठाकुर जी को जननायक क्यों कहा जाता है? तो सामाजिक रूप से जितनी भी पिछड़ी जनजातियां हैं, जातियां हैं, खासकर जो पिछड़ी जातियां हैं, अति पिछड़ी जातियां हैं, जो आपकी ओबीसीज हैं, अदर बैकवर्ड कास्ट है, उनके उनको राजनीतिक रूप से सक्रिय करने के लिए, उनको उनके लिए जनसेवा करके उनके उनको शिक्षा, स्वास्थ्य, इनके प्रति जागरूक करने का सबसे महत्वपूर्ण जो काम अगर किसी ने किया है तो कर्पूरी ठाकुर जी को बिहार में जाना जाता है। यानी कि जो दलित है, जो पिछड़ा है, उनके लिए उनके लिए उनकी समाज सेवा करना इनका एक महत्वपूर्ण समाज सेवा में मुख्यमंत्री रहते और मुख्यमंत्री से पूर्व एक समाज सेवी के रूप में इनका एक प्रमुख नाम रहता है। बिहार की राजनीति में बात करें, बिहार की समाज सेवा के इतिहास में बात करें, कर्पूरी ठाकुर जी का नाम इतिहास में अमर हो चुका है। तो मुख्यमंत्री रहते हुए भी इन्होंने विशेष काम किए। अब इनको भारत रत्न सरकार दे रही है, एक अच्छी बात है।
जी हाँ, ऐसे कामों को समाज के सामने जरूर आना चाहिए। एक लंबे दौर के बाद मिल रहा है, पहले मिल जाना चाहिए था, कोई बात नहीं। अब बात करते हैं हम थोड़ा सा टेक्निकल पार्ट में यहाँ पर कि भारत रत्न किसे दिया जाता है, क्यों दिया जाता है और कब दिया जाता है और कब से इसकी शुरुआत हुई, सारी बातें विस्तार से आइए समझ लीजिए साथियों। सबसे पहले भारत देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, ये बात आपको जान लेनी है। किसी भी क्षेत्र में जो असाधारण और सर्वोच्च सेवा करता है उसको मान्यता देने के लिए ये दिया जाता है कि हाँ, आपने इस क्षेत्र में सर्वोच्च सेवा दी है, आप भारत रत्न हैं, भारत के रत्न हैं, आप भारत रत्न आपको इस वजह से दिया जाता है। कारण क्या समझ गए? सर्वोच्च सेवा को मान्यता देने के लिए इस भारत रत्न अवार्ड को दिया जाता है। भारत रत्न किस क्षेत्र में और किसको दिया जाता है, अगर इसकी बात करूं तो ये बात विशेष ध्यान रखिएगा कि भारत रत्न आपके जिन्होंने साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा, इन सब में, खेल में, खेल क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किया है, उनको उल्लेखनीय और असाधारण योगदान दिया है, ऐसा जो कि दूसरा कोई ना कर पाए, ऐसा जो कि अलग है, वो जिसने किया है उसको भारत रत्न अवार्ड दिया जाता है। और भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है आपका भारत रत्न। तो पूछा जा सकता है सबसे बड़ा भारत नागरिक सम्मान कौन है, तो भारत रत्न है, ये बात याद रखिएगा। भारत रत्न कब से दिया जा रहा है, एक प्रश्न यहां भी आता है निकल के। तो भारत रत्न की शुरुआत 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में हुई थी और इसको किसने पहली बार दिया था, तो तत्कालिक जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, उन्होंने इसकी शुरुआत की थी और लगभग ये 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को इसकी शुरुआत की गई थी। सबसे पहले पहला सम्मान किसे दिया गया था, एक प्रश्न आपके मन में ये भी उभर के आ रहा होगा कि सर सबसे पहले किसको दिया गया था, तो आपके सबसे पहले जो गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी हैं उनको दिया गया था, पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं उनको दिया गया था और वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन हैं, इन सबको उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था। क्या एक साथ तीनों लोगों को? हाँ जी, तीन लोगों को दिया जा सकता है साल में, या तो तीन को दिया जा सकता है या तो दिया ही नहीं जा सकता, वो उनकी इच्छा, सरकार की इच्छा के ऊपर है। ऐसा कोई सरकार प्रतिबद्ध नहीं है कि हर साल इसे देना जरूरी ही है। कुल अभी तक अड़तालीस उनचास बार दिया गया है। भारत रत्न के लिए चुनने की प्रक्रिया क्या है, अगर मैं इसकी बात करूं तो भारत रत्न चुनने की प्रक्रिया है, क्या प्रक्रिया है, तो यहाँ पर याद रखिएगा कि भारत के जो प्रधानमंत्री होते हैं ना, वे किसी भी व्यक्ति के लिए जो किसी कला क्षेत्र या फिर किसी खेल क्षेत्र में या फिर किसी सामाजिक कल्याण के क्षेत्र में वे कुछ उल्लेखनीय कार्य कर रहा है, तो भारत के प्रधानमंत्री उस व्यक्ति के नाम की सिफारिश किसको करते हैं, राष्ट्रपति को करते हैं। और राष्ट्रपति क्या करते हैं, इस चीज को फिर कह देते हैं कि हाँ जी इनको दिया जा सकता है। एक साल में सिर्फ तीन भारत रत्न ही दिए जा सकते हैं। साथ ही आपको यह भी जानना जरूरी है कि, कि साल भर में रत्न मतलब आ, हर साल भारत रत्न का सम्मान दिया ही जाए, ये जरूरी भी नहीं है। ये जरूरी भी नहीं है कि हर साल भारत रत्न दिया ही जाए, यानी कि एक साल में सिर्फ तीन भारत रत्न दिए जा सकते हैं और ये जरूरी नहीं है कि हर साल भारत रत्न दिया ही जाए। ये बात भी विशेष ध्यान रखिएगा।
इसके बाद एक आखिरी सवाल आपके मन में आता होगा कि भारत रत्न पाने वालों को क्या मिलता है, आखिर क्या है भारत रत्न का? सबसे पहले तो ये गर्व की अनुभूति है कि एक राष्ट्र का सबसे बड़ा सम्मान आपको मिल रहा है। दूसरा, उसके अलावा अगर इसके साथ एडॉन्स की बात करूं तो भारत रत्न पाने वालों को भारत सरकार की ओर से एक प्रमाण पत्र और एक मेडल दिया जाता है। और इस सम्मान को के साथ जो आप बैकग्राउंड में इमेज देख रहे हैं ना, ये कुछ इस प्रकार का मेडल होता है। इसके साथ कोई धनराशि नहीं दी जाती। रेलवे की मुफ्त यात्रा और सुविधा आपको मिलती है। और वारंट ऑफ प्रेसिडेंट, एक ये वारंट ऑफ प्रेसिडेंस का इस्तेमाल सरकारी कार्यक्रमों में वरीयता देने के लिए किया जाता है। वारंट ऑफ प्रेसिडेंस क्या होता है, अगर मैं बात करूं तो यह किसी भी राष्ट्र की वह सूची होती है जिसमें वो अपने विशिष्ट अतिथियों अतिथियों को, जो मेहमान होते हैं उनको रखता है। उन सूचियों को हर सरकारी कार्यक्रम में सबसे आगे की सीट और सबसे वरीयता देने के लिए किया जाता है। तो आपके जो भारत रत्न हैं उन भारत रत्न को इस विशिष्ट सूची में रखा जाता है। तो I think आपको सारी खबर अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसके टेक्निकल पार्ट को भी आपने समझ लिया कि भारत रत्न होता क्या है, ये भी अच्छे से जान लिया। आपने ये भी जान लिया कि karpoori thakur kaun the. आशा करता हूं कि ये कॉन्सेप्ट, ये टॉपिक बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा। जी हाँ, ये खबर थी जो आप तक जाना जरूरी थी। इसी के साथ ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो ये बात, ये कमेंट सेक्शन में आप सभी को बताना है, कमेंट करके बताना है कि सबसे पहले भारत रत्न कब से शुरू हुआ था, भारत रत्न सबसे पहले कब से शुरू हुआ, ये आपको कमेंट करके बताना है साथियों। इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूं साथियों। जय हिंद।